Go!
Hello friend, welcome to back my channel technical Guru sixty. आज हम बात करेंगे फ्लांज कैसे, कौन सी फ्लांज कहाँ यूज होता है और उसका क्या नाम है और फ्लांज का सिंबल देख के कैसे फ्लांज चिना जाए। चलिए शुरू करते हैं। तो एक नंबर पे आते हैं ब्लाइंड फ्लांज। ब्लाइंड फ्लांज सब तरह का काम पे ही लगता है। पाइप का एंडिंग पोजीशन में ब्लाइंड फ्लांज लगता है और इसका, इसको पहचानने का पूरा इसमें कोई अंदर में मतलब आ, होल नहीं रहेगा, आ, बीच में सेंटर में होल नहीं रहेगा। इसको ब्लाइंड फ्लांज बोला जाता है और सब तरह का पाइपलाइन पे इसको यूज किया जाता है। चलिए अभी दूसरे नंबर पे है अपना वेल्डिंग निक फ्लैंज। इसको पहचानने का एक ही तरीका है, रेडूसर का तरफ रहता है आगे और इसको यूज किया जाता है एसएस वाला लाइन पे और अपना जो गैस का लाइन रहता है, गैस का लाइन और एसिड का लाइन, ये सब लाइन पे इसको वेल्डिंग निक फ्लांज को यूज किया जाता है। इसको पहचानने का तरीका बताया। अब तीसरे नंबर पे आता है अपना slip on flange. Slip on flange अपना लगता है, इसको पहचानने का तरीका है, फ्लैंज के ऊपर दो इंच का, दो मतलब हाफ इंच का, हाफ इंच का बीट उठा हुआ रहेगा और आपका इसके अंदर पाइप जाता है, बाकी पूरा पाइप को घिस के अंदर घुसाना पड़ता है, इतना ये इजी नहीं रहता है। और इसको बोलता है स्लिप ऑन फ्लैंज। ये वाला यूज होता है गैस का लाइन पे और तेल वाला लाइन पे, और कहीं नहीं यूज होता है। अब अपना चला जाता है चार नंबर पे, socket weld flange. Socket weld flange बोले तो इसमें थ्रेड रहता है और अंदर घुसता नहीं है पाइप, ऊपर में खाली रख के वेल्डिंग किया जाता है। ये वाला अपना फायर लाइन पे यूज होता है ज़्यादातर, फायर लाइन और, और ईआर वाला लाइन पे। और इसको पहचानने का तरीका है, इसका ऊपर हाफ इंच का बीट रहेगा और अंदर थ्रेड रहेगा। चलिए आप जाते हैं पाँच नंबर पे, थ्रेडेड फ्लैंच। ये वाला यूज होता है अपना ईआर का लाइन पे और अपना घर में जो यूज होता है पानी वाला लाइन, उस पे ये थ्रेडेड वाला फ्लांज यूज होता है और कहीं नहीं यूज होता है। और अपना क्या बोलता है, इसको पहचानने का तरीका, इसका जो अंदर में पाइप लगने का पोजीशन है वो पोजीशन में पूरा थ्रेड रहेगा और कुछ नहीं रहेगा। अब चला जाता है छठा नंबर पे। छठा नंबर पे क्या आता है, lapping, lap joint flange. Lap joint flange इसको पहचानने का तरीका है, अंदर हाफ इंच का बीट रहेगा और पाइप इसके अंदर जाएगा, बाहर से वेल्डिंग हो जाएगा और अंदर से वेल्डिंग नहीं होगा। ये वाला आपका गैस लाइन पे यूज होता है, गैस लाइन और तेल लाइन, फायर लाइन पे इसको यूज किया नहीं जाता है।
चलिए अब सात नंबर पे आता है वेल्डेड फ्लांच। वेल्डेड फ्लांच अपना इसको पहचानने का ये कोई सिम बीम इसका कुछ भी नहीं रहता है, खाली ऊपर से पाइप बैठा के इस पर वेल्डिंग किया जाता है, अंदर भी नहीं घुसता है। इसको बोलता है वेल्डेड फ्लांच। ये वाला यूज होता है अपना फायर लाइन पे यूज होता है, पानी वाला लाइन पे यूज होता है और कुछ नहीं, और तेल वाला लाइन पे भी यूज होता है। चलिए आप आते हैं आठ नंबर पे। आठ नंबर पे अपना आता है प्लेट फ्लैंच। प्लेट फ्लैंच बोले तो इसको क्या है, प्लेट हम आ, हम लोग जैसे कि बनाते हैं प्लेट मार्किंग करके कहीं कहीं लगा देते हैं, तो वो उसको बोलता है प्लेट फ्लैंच। प्लेट प्लेट को मार्किंग करके जो बनाता है उसको प्लेट फ्लैंच बोलता है। अब चला जाता है नौ नंबर पे स्क्राउड फ्लैंच। ये वाला फ्लैंच, ये वाला फ्लैंच को पहचानने का तरीका क्या है, आपका हाफ इंच से ज़्यादा एक इंच तक बीट उठा हुआ रहेगा और अंदर अंदर आपका पाइप पूरा घुसेगा। और ये वाला यूज होता है अपना गैस लाइन पे और तेल लाइन पे, फायर लाइन पे भी यूज होता है, ठीक है, एयर वाला लाइन पे भी यूज होता है। अब चला जाता है दस नंबर पे। दस नंबर पे अपना reducing flange. Reducing flange use होता है अपना जो ये होता है टीएलएफ। टीएलएफ मतलब जहाँ बहुत सारा पंप का कनेक्शन हुआ रहता है वो जगह में ये वाला रिड्यूसिंग फ्लैंच यूज होता है। वो वाला टर्मिनल जो बोलता है हम लोग, ऑयल प्लांट का होता है, गैस प्लांट का होता है, बाकी किसी पे ये यूज नहीं होता है। ये दोनों प्लांट पे यूज होता है, एयर वाला लाइन पे भी ये यूज नहीं होता है, ठीक है। इसको पहचानने का तरीका, फ्लैंच के ऊपर दो इंच तीन इंच तक रिड्यूसर टाइप रहेगा। अब चला जाता है ग्यारह नंबर पे डीन फ्लैंच। ग्यारह नंबर पे अपना डीन फ्लैंच है। ये वाला हाइड्रोलिक लाइन पे यूज किया जाता है डीन फ्लैंच। हाइड्रोलिक ऑयल का जो लाइन रहता है उसको इसमें यूज किया जाता है। इसमें रहता है रेड्यूसर का टाइप का, लेकिन ये हाफ इंच से ज़्यादा ऊपर नहीं रहता है। डीन का जो ये है ये हाफ इंच रहता है खाली, ठीक है। अब चला जाएंगे हम लोग बारह नंबर पे। बारह नंबर पे है अपना A N S I flange. इसका क्या है, जैसे कि हम लोग देखे हैं पाइप का फ्लैंच का अंदर साइड जो रेस फेस रहता है, इसका बाहर साइड भी रेस फेस रहता है, दोनों तरफ इसका रेस फेस जैसे रहता है और बाहर पाइप बैठा के इसमें वेल्डिंग किया जाता है। और ये वाला लाइन आपका आ, अपना गैस लाइन पे लगता है, हाइड्रोलिक लाइन पे लगता है और अपना फायर लाइन पे लगता है, सब में ये वाला फ्लांज सब में यूज किया जाता है। और इसको पहचानने का तरीका आपको बताया पहले ही, वो अंदर बाहर दोनों तरफ रेस फेस जैसा रहेगा।
अब चला जाता है तेरह नंबर पे four Z flange. Four Z flange पहचानने का तरीका है आपका ए ए फ्लांच थोड़ा ज़्यादा मोटा होता है, दो इंच तक ये मोटा रहता है। ये वाला अपना गैस लाइन पे यूज होता है, एयर लाइन पे यूज होता है। और इसको पहचानने का तरीका, अंदर हाफ इंच का बीट रहेगा, पाइप इसके अंदर घुसेगा और बाहर से वेल्डिंग किया जाता है, अंदर से वेल्डिंग नहीं होता है। ये तेरह नंबर वाला चला गया फोर जेड फ्लांच। अब चला जाएगा हम लोग चौदह नंबर पे। चौदह नंबर पे है मेटल फ्लांच। ये वाला आप लोग देखे होंगे जो कास्टिंग लाइन रहता है, कास्टिंग लाइन पे ये थ्रेड वाला पाइप रहता है, उसमें लगता है। बाकी वो जो जीआई का पाइप लाइन रहता है वो थ्रेडेड वाला इसमें रहता है। इसको मेटल फ्लेंज को पहचानने का तरीका है, बाहर साइड दो इंच तक बीट रहेगा उठा हुआ रेडूसर टाइप, और बाकी अंदर पूरा थ्रेड रहेगा। ये हो गया आपका मेटल फ्लेंज। अब हम लोग चला जाएगा पंद्रह नंबर पे। पंद्रह नंबर पे है अपना कास्ट फ्लांच। कास्ट फ्लांच बोले तो कास्टिंग का जो लाइन रहता है उसमें ये भी कास्टिंग वाला ही है, खाली कास्टिंग लाइन पे यूज होता है और कहीं नहीं यूज होता है। इसके अंदर साइड थ्रेड रहता है, बाहर दो इंच तक बीट उठा हुआ रहता है, थ्रेड टाइट हो जाता है। ठीक है, हो गया। अब अपना सत्रह नंबर हम बताएंगे। सत्रह नंबर वाला जो है वेल्डिंग फ्लेंच, ये वाला गैस लाइन, तेल लाइन, एयर लाइन, तीनों लाइन पे यूज होता है। हाइड्रोलिक लाइन और पानी वाला लाइन पे यूज नहीं होता है। इसको पहचानने का तरीका बा, बाहर दो इंच तक फ्लेंच जैसे रेस स्पेस अंदर रहेगा और बाहर आ, दो इंच से तीन इंच तक रेडूसर टाइप रहेगा। ये वेल्डेड फ्लेंच हो गया आपका। अब चला जाएगा अठारह नंबर फ्लांच। अठारह नंबर बोले तो एस एम फ्लांच। इसका कुछ भी ये नहीं है, चेंजेस नहीं है, ये अंदर रेस फेस रहता है और, और ये वाला जो यूज होता है अपना पानी वाला लाइन, एयर वाला लाइन और गैस वाला लाइन, और अपना सिस्टम में भी यूज होता है। सिस्टम बोले तो क्या है, एस हैंडलिंग प्लांट में एडीपी या फिर एयर इनलेट वाल्व का नीचे वाला पोर्शन में ये एस एम फ्लांज यूज किया जाता है।
अब चला जाएगा हम लोग 19 नंबर पे steel lap joint flanges. Steel lap joint flange को पहचानने का तरीका है, अंदर रेस फेस रहेगा, बाहर की तरफ हाफ इंच से कम बीट उठा हुआ रहेगा, अंदर पाइप घुस के इसमें वेल्डिंग किया जाता है। अपना जेटी में यूज होता है ये वाला फ्लांज ज़्यादातर, और सिस्टम में भी यूज किया जाता है ये वाला। और हाइड्रोलिक लाइन प्रेशर वाला जितना भी काम रहेगा उसको ये वाला फ्लांज यूज किया जाता है, स्टील लैप जॉइंट फ्लांज। अब चला जाएगा हम लोग 20 नंबर पे। 20 नंबर पे अपना राउंड फ्लांज आता है, ठीक है। राउंड फ्लांज पहचानने का तरीका है, सिर्फ प्लेन, कुछ भी नहीं रहेगा इसमें, ना रहेगा रेस स्पेस आपका, ना रहेगा हाँ बीट उठा हुआ, एकदम सीधा साधा आसान सा तरीका। और इसको आप हम लोग खाली यूज करते हैं पाइपलाइन, पाइपलाइन बोले तो अपना फायर का लाइन में यूज होता है और कहीं नहीं यूज होता है। ये आपका चला गया बीस नंबर वाला। अब चले जाएंगे हम लोग इक्कीस नंबर वाला। इक्कीस नंबर पे अपना आता है, इक्कीस नंबर पे आता है एस्टेम फ्लेंज। एस्टेम फ्लेंज अंदर रेस फेस एकदम पतला बारीकी बारीक जैसा रेस फेस रहेगा और इसमें रेडूसर टाइप रहेगा, ए, एक इंच तक, एक इंच तक रेडूसर टाइप रहता है। और ये वाला यूज होता है पंप लगने का बाद में, पंप लगने का बाद में आपका ये वाला फ्लांज यूज होता है। वो चाहे तो टर्मिनल में भी हो सकता है, चाहे तो हाइड्रोलिक पंप का भी हो सकता है, वहाँ पे ये वाला यूज किया जाता है। अब चला जाएगा बाईस नंबर पे। बाईस नंबर पे आता है पीएन फ्लांज। पीएन फ्लांज का चार से पाँच एम एम आपका बीट उठा हुआ रहता है, इसके अंदर पाइप घुसता है और अंदर रेस फेस रहता है, दोनों तरफ से वेल्डिंग किया जाता है इसको। आ, ये वाला प्रेशर लाइन पे यूज होता है, हाइड्रोलिक चाहे फायर लाइन और टर्मिनल, ये सब जगह पे यूज किया जाता है। अब चला जाएगा हम लोग तेईस नंबर पे। तेईस नंबर पे अपना आता है, तेईस नंबर पे आता है paddle flange. Paddle paddle flange बोले तो पाँच सौ या छः सौ साइज का पाइप का दोनों तरफ उसको फ्लांज लगा हुआ रहता है, फ्लांज का दो रेस फेस रहता है और बीच में एक प्लेट लगा हुआ रहता है। इसको क्या करता है, जब भी पंप हाउस का काम होता है, पंप हाउस का दीवार का बीच में इसको यूज किया जाता है और एक तरफ अंदर की तरफ पंप हाउस का रहता है और एक साइड में आपका पंप का कनेक्शन हो जाता है। इसको बोलता है पैडल फ्लांज।
अब चला जाएगा हम लोग चौबीस नंबर पे। चौबीस नंबर पे भी राउंड फ्लांच है। ये वाला कुछ भी नहीं है, इसमें रेस फेस भी नहीं है और, और प्लेन है। इसमें दोनों पाइप घुसा के वेल्डिंग किया जाता है दोनों तरफ से। इसको जहाँ प्रेशर कम रहता है वहाँ लगाता है, जैसे पीने वाला पानी लाइन का यूज करता है ये वाला, और कहीं नहीं यूज होता है ये वाला। चलिए अब चला जाता है पच्चीस नंबर पे। पच्चीस नंबर पे अपना स्प्लिट फ्लांच। स्प्लिट फ्लांच ये वाला आपका ज़्यादा यूज नहीं होता है। बाकी ये वाला प्लास्टिक का जो लाइन रहता है, प्लास्टिक वाला लाइन पे यूज होता है और सिस्टम का लाइन पे यूज होता है। सिस्टम का बोले तो सिस्टम क्या है, जैसे कि पावर प्रोजेक्ट है, इसका जो लाइन रहता है इसमें ये यूज किया जाता है स्प्लिट फ्लांच। हम लोग इसको बोलते हैं काटा हुआ फ्लांच। काट दोनों तरफ काटा रहता है, बाकी आपको जोड़ने के लिए आसानी। जो फिक्स लाइन है वहाँ पे ये यूज किया जाता है, इसको बोलते हैं स्प्लिट फ्लांच। अब चला जाएगा हम लोग छब्बीस नंबर पे। छब्बीस नंबर पे अपना आता है ओरी फ्लांच। बोले तो बीच में ओरी पीस रहेगा सेटिंग किया हुआ और दोनों तरफ फ्लांच से टाइट किया हुआ रहेगा, बीच में रेस्ट स्पेस रहेगा और दोनों तरफ ऐसा रेडूसर की तरफ नहीं रहेगा, खाली पाइप निकला हुआ रहेगा दो इंच तक। इसको बोलता है अपना ओरी पीस फ्लांच, ओरी फ्लांच। अब चला जाएगा ट्वेंटी सेवन नंबर पे। ट्वेंटी सेवन नंबर पे अपना आता है P T F E flange. ये वाला अपना यूज होता है, जो ये रहता है पंप रहता है, पंप रहता है एयर लाइन पे, जो heavy heavy T S C line, A S C line, वो वाला जगह पे ये P T F E flange use किया जाता है। ये हैवी मेटल वाला फ्लांच है, इसमें रेस फेस रहता है और थोड़ा मोटा थिकनेस का ये वाला फ्लांच रहता है, ठीक है। अब चला जाएगा हम लोग ट्वेंटी एट नंबर पे। ट्वेंटी एट नंबर पे आता है सोप फ्लांच। इसका तीन बीट रहता है, बोले तो अंदर पाइप घुसने का जगह वो अंदर से वेल्डिंग नहीं होता है, और बाहर जो बीट आप देख रहे हैं ये बाहर से भी पूरा वेल्डिंग मार के भराया जाता है। ये वाला हाई प्रेशर वाला लाइन पे लगाया जाता है, हाइड्रोलिक पंप या तो फिर टर्मिनल वाला पंप या तो फिर कंप्रेसर वाला पंप में ये यूज किया जाता है, ठीक है। इसका अंदर रेस फेस भी रहता है, अंदर से वेल्डिंग नहीं होता है। ये वाला हो गया आपका सो फ्लांच। तो अब चला जाएंगे हम लोग ट्वेंटी नाइन पे। ट्वेंटी नाइन बोले तो लास्ट वाला फ्लांच जो आपका है कंडक्टर फ्लंच, कंडक्टर फ्लंच कहाँ लगता है और इसको पहचानने का तरीका जो है आपका, इसका अंदर में रेस्पेस रहता है और ऊपर निपिल जैसा लगा हुआ रहता है, उसमें वो निपिल में आपका ग्रेज या तो फिर सेफ्टी वाल्व ये सब लगता है। ये आपका वेसल टाइप में यूज होता है, वेसल का ऊपर में लगा हुआ रहता है। सो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही है और जिसको समझ में ना आए तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा और लाइक शेयर।